श्री राधे राधे। भक्तों, सहज स्वभाव में यदि किसी के ऐसा है कि वो भगवान के भक्त उसको बहुत प्रिय लगते हों, जो भगवान की भक्ति करते हों, भजन करते हों, साधना करते हों, ठाकुर जी से प्रेम करते हों, यदि वो अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, यहाँ तक कि उनसे प्रेम होता है, भगवान के प्रति प्रेम होना, भगवान से स्नेह होना तो सहज ही है, क्योंकि जीव भगवान का अंश है। लेकिन भगवान की भक्ति के कारण भगवान के भक्तों से प्रेम होना, महाराज ये भी भक्त का एक लक्षण होता है। राम भगत प्रिय लागहि जेहि, तेहि उर बसौ सहित वैदेही। तो यदि किसी को ऐसा है, भगवान के भक्तों से प्रेम है, तो उसको, उस भाग्यशाली जीव को भगवान के भक्तों से संबंधित हर चीज़ अच्छी लगती है। जहाँ वो भजन किए हों वो कुटिया अच्छी लगती है, जो वो यहाँ तक कि चप्पल पहने हो, जूता पहने हो, उसको पूज्य मानता है। उनकी चरण रज को भी वो साधक महान पवित्र मानता है। और महाराज सामान्य लोगों के लिए ये मुश्किल है होना कि उसका खाया हुआ जूठा, जिसको शीत प्रसादी बोलते हैं, इसको महाप्रसाद भी बोलते हैं, उसको बड़े आदर के साथ ग्रहण करता है, भाव के साथ उसको पाता है। किंतु आप ये समझ लीजिए सभी के लिए लागू नहीं हो पाएगा, क्योंकि सब लोगों के हृदय में इतनी ऊंची श्रद्धा नहीं होती है। सामान्य व्यक्ति तो यही कहेंगे भाई किसी को जूठा नहीं खाना चाहिए, ना हम खाते हैं जूठा, ना खिलाते हैं जूठा। और ऐसे व्यक्ति अपने को बहुत बड़ा आदर्श व्यक्ति समझते हैं, बहुत पवित्र समझते हैं। किंतु उन लोगों को ये नहीं पता रहता कि एक भक्ति मार्ग में चलने वाले प्रेमियों का जो समुदाय कह लीजिए, उन लोगों की दृष्टि में तो वो पागल ही होते हैं, क्योंकि जूठा किसी का लपक करके खाना, चरण रज माथे में लगाना, चरणों में लौट जाना, उनके लिए रोना, उनका दर्शन करके अश्रुपूरित हो जाना, अश्रु विसर्जन करना, व्याकुल होना, ये भक्त का लक्षण होता, सब में नहीं हो सकता ये। और कल आप श्रवण कर रहे थे भक्तों, कि bhai ji अर्थात पोद्दार जी महाराज जो थाली में भोजन कर रहे थे, यहाँ बिरला मंदिर श्री वृंदावन धाम के पास जो है, यहीं पर, और ये संतोष जी अपनी सखी सरला को लेकर पहुंची थी। पहले तो उन्होंने प्रसाद मांगा था, प्रसाद उच्छिष्ट प्रसाद के लिए, शीत प्रसाद के लिए लालायित रहती थी संतों के प्रसाद के लिए, तो वो दिया नहीं। bhai ji ने इशारा से मना किया कि नहीं, जूठा मैं नहीं देता किसी को। लेकिन महाराज ये प्रेमी भी अद्भुत होते हैं। वो बैठी रही, बैठी रही, बैठी रही और आखिरी कौर जो बचा तो तपाक से लपक करके उन्होंने झट से उठा लिया और बोली ये तो मेरा हिस्सा है bhai ji, ये तो मेरा हिस्सा है। और जरा सा उन्होंने दिया सरला जी को, पा लिया प्रसाद पूरा। थाली तो खाली हो गई थी। bhai ji उनकी श्रद्धा देखकर मंद मंद मुस्कुरा दिए, कुछ बोले नहीं, क्योंकि श्रद्धा के सम्मुख तो महाराज भगवान नहीं बोल पाते हैं। ये भक्त उन्हीं के तो स्वभाव के होते हैं। कितने भाग्यशाली थे ये हर आदमी के समझ में नहीं आएगा। bhai ji के शरीर को भगवान ने वृंदावन बनाया था और आज उन्हीं का प्रसाद संतोष जी और सरला जी को प्राप्त हुआ था। और भक्तों, सन 1965 में पूज्य बहन जी संतोष जी, जो अभी गोपीनाथ बाजार में रह रही थी वृंदावन धाम में, उन्हीं दिनों पूज्य bhai ji श्री पोद्दार जी महाराज बिरला मंदिर आए हुए थे। मैं आपको बता चुका हूँ जो वृंदावन और मथुरा के बीच में है। तो सुबह ही किसी से संतोष जी को bhai ji के वृंदावन आगमन का समाचार मिला और वे अधीरता से वृंदावन से बिरला मंदिर महाराज जाने के लिए बेचैन सी हो गई और मकान की दूसरी मंजिल पर घूम रही थी और कैसे जल्दी से जल्दी पहुंचा जाए बिरला मंदिर जहां श्री पोद्दार जी महाराज का दर्शन हो, इसी सोच में निमग्न थी। एकाएक उनकी दृष्टि सड़क पर जा रही एक मोटर कार में बैठे हुए कुछ व्यक्तियों पर पड़ी। अरे देखो कन्हैया व्यवस्था करता वक्त, नहीं तो किसी मोटर कार में कौन बैठा, क्यों कोई देखे। लेकिन संतोष जी की दृष्टि पड़ी और इन्हें लगा कि श्री पोद्दार जी महाराज bhai ji उस गाड़ी में बैठे हैं। और थोड़ा पास आने पर तो महाराज bhai ji स्पष्टतः दृष्टिगोचर हो गए।
साफ साफ दिखलाई पड़ गए कि अरे श्री हनुमान साथ जी पोद्दार जी महाराज बैठे, और खुशी से इनका अंतर उछल पड़ा। पूज्य bhai ji उसी रास्ते से होकर श्री प्रभुदत्त ब्रह्मचारी जी से मिलने उनके संकीर्तन भवन वंशी बट जा रहे थे। और महाराज हर्ष से विभोर संतोष जी झट नीचे उतरकर सरला से बोले, सरले जल्दी से नीचे चलो, bhai ji जा रहे हैं, चलो दर्शन कर लो। और अपनी उमंग में सरला जी का हाथ थामे वे जल्दी जल्दी नीचे उतरने को प्रयासरत थी कि सीढ़ियों में ही पूज्य bhai ji का नेह भरा स्वर सुनाई पड़ा, जल्दी मत करो, धीरे धीरे आओ, मैं यहीं खड़ा हूँ। महाराज जी bhai ji तो अंतर्यामी थे, उनको पता था कि ये संतोष एवं सरला उन्हीं के दर्शन के लिए जल्दी जल्दी भाग रही नीचे की ओर, इसलिए उन्होंने कहा जल्दी मत करो, धीरे धीरे आओ, मैं तो यहीं खड़ा हूँ। और पूज्य bhai ji को अपने समक्ष देख करके आनंद मग्न संतोष जी ने उन्हें प्रणाम किया। और बाद में वे पूज्य bhai ji के द्वारा भेजी हुई गाड़ी से बिरला मंदिर radha baba को प्रणाम करने गई। bhai ji ने खुद कहा कि radha baba तो यहाँ नहीं आए हैं, बिरला मंदिर में दर्शन कर लो उनका। भेज दिया उनको गाड़ी में बैठा के। कितना आत्मीयता भरा संबंध था पूज्य bhai ji वो radha baba का श्री संतोष जी के साथ। अब आप ये समझिए कि मैं आपको श्री bhai ji के चरित्र में सुना चुका हूँ कि भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं गोरखपुर में प्रकट होकर कहा था radha baba को कि श्री वृंदावन धाम जाके क्या करोगे, मैं तो पोद्दार जी के शरीर को वृंदावन बना के इस समय लीला कर रहा हूँ। तो कन्हैया ने जो ये कहा था कि वृंदावन धाम जाके क्या करोगे, तो महाराज तभी से radha baba वृंदावन नहीं आते थे। बस bhai ji के अंदर ही उनको वृंदावन का दर्शन होता था और वृंदावन वृंदावन बिहारी का भी दर्शन होता था। और मैं आपको पहले बता चुका हूँ कितने लोगों को, भाग्यशाली भक्तों को दर्शन हुआ था कृष्ण का पोद्दार जी के अंदर, और radha baba के अंदर राधा रानी का दर्शन हुआ था। इसलिए तो राधा रानी का ही नाम इनका radha baba नाम रख दिया गया था। तो ये संतोष जी और सरला जी दोनों पोद्दार जी महाराज के द्वारा दी हुई गाड़ी में बैठ करके पहुंच गई बिरला मंदिर जहां radha baba थे। और महाराज radha baba पूरा पूरा समझते थे, जानते थे संतोष जी को, इतना जानते थे कि जब वो दीक्षा के चक्कर में थोड़ा भटकने वाली थी तो radha baba ने स्वप्न में दर्शन दिया था, एक बार नहीं दो दो बार दिया था। मैं पहले सुना चुका हूँ आपको। तो ये ठाकुर जी लीला करते थे कि radha baba करते थे, ये तो मैं नहीं जानता, ये तो प्रभु जाने। किंतु भक्तों की करो सदा तिनके रखवारी, जिम जननी राखे जिम बालक राखे महतारी। सदा अपने भक्तों की सुरक्षा में प्रभु लगे रहते, भक्त भटक न जाए। ऐसे संतोष जी को ठाकुर जी संभालते थे और radha baba को इसके लिए लगा रखे थे वो भगवान। महाराज भक्त शिरोमणि श्री radha baba ने एक बार कहा था कि वृंदावन में संतोष जी को प्रणाम करना सौ महात्माओं को प्रणाम करने के समान है। ये मैं अपनी ओर से नहीं बोल रहा हूं भक्तों, ये radha baba ने कहा था, स्वयं अपने श्रीमुख से उन्होंने कहा था कि वृंदावन में संतोष जी को प्रणाम करना सौ महात्माओं को प्रणाम करने के समान है। क्या ही विचित्र आध्यात्मिक संबंध था, आश्चर्य होता है। उनकी परस्पर कभी भी बातचीत नहीं हुई। संतोष जी और radha baba की अभी तक बातचीत नहीं हुई थी, लेकिन अंदर की बातें सब जानते थे वो। पूज्य बहन जी कभी गोरखपुर नहीं गई। जब गोरखपुर नहीं गई तो गीता वाटिका कहाँ से पहुंच जाती है। और radha baba वृंदावन की भूमि में अर्थात बिरला मंदिर तक पहुंचते ही मौन हो जाते थे, स्वतः ही मौन हो जाते थे। और पूज्य बहन जी संतोष जी की radha baba के प्रति अनन्य निष्ठा थी, पूर्ण शरणागति थी। जैसे भगवान के लिए शरणागति होती है, महाराज इन महान भक्तों के प्रति ऐसा भक्तों को होता था। अतुलनीय समर्पण का भाव था। बाबा का भी उनके प्रति कृपा प्रवाह निरंतर गतिमान रहता था।
जो उन्होंने अपने श्रीमुख से ही स्वीकारा था। और इसका प्रमाण मिलता है श्री radha baba के द्वारा लिखे गए एक पत्र से। उस पत्र में radha baba ने स्वयं लिखा था। क्या लिखा था वो आप सुनो। उन्होंने लिखा है भक्तों, वृंदावन वासिनी बेटी संतोष, इस बार जब मैं बिरला मंदिर ठहरा तो जिन करुण आंखों से देखती हुई तो मुझे बोली थी, आप नहीं बोलोगे, आप नहीं बोलोगे। भक्तों बाबा तो मौन थे, लेकिन संतोष जी तो जैसी कोई बच्ची हो अपनी, अपने पिता से कह रही हो कि आप नहीं बोलोगे, आप नहीं बोलोगे। तो पत्र में लिखा बाबा ने कि जब तुम कह रही थी मुझसे करुण आंखों से देखती हुई कि आप नहीं बोलोगे, आप नहीं बोलोगे, तो बाबा लिखते हैं कि तेरी बात अब भी मेरे कानों में निरंतर गूंज रही है। पर बेटी मेरी, जब भी मैं ब्रज की सीमा में जाता हूँ तो मेरी मानसिक स्थिति कुछ विचित्र सी हो जाती है। मैं बोलना भी चाहूँ तो बोल नहीं पाता। इसलिए बाहर देखने के रूप में मैं तेरी इस इच्छा की पूर्ति नहीं कर पाया था। बाबा ने लिखा आगे कि ठाकुर घनश्याम पास में था मेरे, उसे मैंने इशारा कर दिया था कि भैया बड़ी विचित्र मानसिक स्थिति है ये। इशारे से बताया था बाबा ने। घनश्याम जी से कहा इशारे से कि भैया बड़ी विचित्र मानसिक स्थिति है, इस कारण बोल नहीं पा रहा हूँ। जो हो तू तो शायद इस घटना को भूल भी जा सकती है। बाबा ने पत्र में लिखा, radha baba ने संतोष को, कि शायद तू इस घटना को भूल भी सकती है, किंतु मेरे जीवन के साथ ये घटना जुड़ गई है। जितने प्रेम से तू बोल रही थी कि नहीं बोलोगे, मुझसे नहीं बोलोगे, इतनी प्रीति थी तेरी कि मेरे जीवन के साथ वो घटना जुड़ गई और मैं नहीं बोल पाया। बाबा आगे पत्र में लिखते हैं कि दूसरी बात बिल्कुल सच्ची सच्ची बात लिखवा लिखवा रहा हूँ कि मैं तेरे साथ निरंतर रहता हूँ संतोष बेटी।
बेटी मेरी, अब तू इसे अनुभव कर पाती है कि नहीं कि मैं तेरे साथ रहता हूँ, लेकिन मैं तेरे साथ निरंतर रहता हूँ। इसके संबंध में बेटी क्या कहूँ, सरला बिटिया की याद भी मुझे निरंतर बनी रहती है। रावल में जिस समय मैं गया था उस समय केवल तुम दोनों को ही मेरी चित्तवृत्ति वास्तव में पकड़ रखी थी। देख नंदनंदन की कृपा का प्रवाह जब चल पड़ता है फिर उसे कोई प्राणी रुक नहीं सकता, रुद्ध भी नहीं कर सकता उस प्रवाह को। अनंत त्रुटियों को लेकर भी किसी को स्वप्न में भी निराश नहीं होना चाहिए। भक्तों देखो बाबा के पत्र से कैसी शिक्षा मिल रही है आपको। बाबा लिख रहे हैं कि अनंत त्रुटियों को लेकर भी किसी को स्वप्न में भी निराश नहीं होना चाहिए। यदि एक बार उसे अनुभव हो चुका हो कि भगवान ब्रजेंद्र नंदन ने मुझ पर कृपा का प्रवाह तो कर ही दिया है, तो बाबा लिखते हैं तो बेटी मेरी, भगवान नंदनंदन की कृपा के प्रवाह से तो निश्चित रूप से अभिषिक्त हो चुकी है। तुझे भले ही इसका अनुभव न हो, और मेरी इस उक्ति का विश्व के प्रत्येक महात्मा खंडन कर सकते हैं, किंतु सत्य सत्य ही रहेगा। और ये ध्रुव सत्य है बेटी मेरी, अतएव तू तनिक भी चिंता मत करना। जगत के दिए हुए सम्मान की जितनी उपेक्षा कर सके अवश्य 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 करना। अब आप देखिए बाबा के पत्र की कैसी शिक्षा भक्तों कि जगत से जो सम्मान मिलता उसकी उपेक्षा कर दो। और जब तेरा इस तरह का भाव बनेगा, बाबा लिखते हैं कि और अब तो तेरा अपमान, तिरस्कार, तेरे प्रति आदर बुद्धि का अभाव लोगों में श्रेष्ठ होने लगा है। महाराज, संतों की भक्तों की रहनी सहनी अद्भुत है। दुनिया अपने सम्मान के लिए, आदर के लिए, पुरस्कार के लिए व्याकुल रहती कि हमें मिले, सम्मान मिले। लेकिन बाबा लिख रहे हैं पत्र में कि तेरा अपमान तिरस्कार तो तेरे प्रति आदर की बुद्धि का भाव अब ये लोगों के मन में सृष्ट होने लगा, अर्थात उत्पन्न होने लगा, किसी अंश में हो रहा है, ऐसा मेरा अनुमान है। तो फिर तेरा भाग्य खुल गया बिटिया मेरी। श्री कृष्ण मृत्यु के बिंदु पर तुझसे मिलने वाले हैं और इसकी तो पूर्व सूचना है, और तेरे लिए उल्लास की बात होनी चाहिए।
बाबा लिखते हैं कि यहाँ सारांश ये है कि तेरे लिए स्वप्न में भी कोई चिंता की बात नहीं है। यदि तू विश्वास कर सकेगी कि बाबा ने कहा है, अतएव अब क्या घबराना है, तब तो कहना ही क्या। पर यदि तू कहीं संशय करेगी मेरी इस उक्ति में, तब भी मेरा विशुद्ध भाव नंदनंदन को बाध्य कर ही देगा तुझे मृत्यु के समय अपने साथ ले जाने के लिए। अर्थात मेरे भाव के कारण, मेरे विशुद्ध भाव के कारण नंदनंदन तुझे आखिरी क्षण में अपने पास आएंगे, तेरे पास, और तुझे, तुझे अपने साथ लेकर के जाएंगे अपने धाम। बेटी मेरी, और क्या कहूँ। ये पत्र लिखा था radha baba ने, लिखवाया था भक्तों। कितनी आत्मीयता है परम भक्ता संतोष जी और सरला जी के प्रति radha baba के। वो कहते हैं सौ सौ महात्माओं को प्रणाम करो, उतना इनको प्रणाम करने से फल मिले। इनकी भक्ति की बहुत प्रशंसा radha baba ने की है। बहुत आत्मीयता से भरा हुआ हृदय उनका था। radha baba का अपनी संतोष बिटिया को लिखा ये पत्र इतनी आत्मीयता और इतना प्रेम और इतना कृष्ण कृपा और कृष्ण के प्रति सच्चा विश्वास इससे भरा हुआ है। निश्चय ही परस्पर कभी बातचीत न होने के बावजूद भी पूज्य बहन जी की उत्कृष्ट आध्यात्मिकता से पूर्णतया भिज्ञ थे बाबा। कभी बातचीत नहीं हुई थी संतोष जी और radha baba की, यहाँ तक कि वो तो गोरखपुर गई भी नहीं थी माता, लेकिन बाबा को तो उनके विषय में सब कुछ अंदर तक का पता था। और कितने स्पष्ट शब्दों में उनकी स्थिति की घोषणा कर गए। भगवान नंदनंदन की कृपा प्रवाह से तो एक बार निश्चित रूप से अभिषिक्त हो चुकी है, ऐसा उन्होंने पत्र में लिखा था भक्तों। एक विशुद्ध संत की इस उद्घोषणा के बाद किसी भी संशय या प्रमाण को स्थान ही कहाँ, और आत्मीयता से भरे स्नेह की डुरकन। बाबा नंदनंदन को बहन के अंतिम समय में आने के लिए बाध्य भी कर देंगे, ऐसा उन्होंने लिखा। पत्र में लिखी ये उक्ति बाबा की पूज्य बहन जी के प्रति ममतामय लाड़ से भरा हुआ।
ये झलक दिखलाई पड़ जाती है कि बाबा अपनी प्यारी सी बच्ची के प्रति कितना स्नेह दुलार रखते हैं और कितनी आत्मीयता है और कितना भगवान की कृपा उनके माध्यम से हो रही है, क्योंकि वो गुरु थे और गुरु के द्वारा शिष्य के ऊपर भगवान की कृपा होती ही है। बस शिष्य को अपनी श्रद्धा पूर्ण पवित्र, पूर्ण शुद्ध रखनी चाहिए, पूर्ण आश्रित होनी चाहिए। गुरुदेव की कृपा भगवान तक पहुंच जाती है। इधर अपने अंतिम दिनों में एक दिन अस्पताल के कक्ष में हाथ उठा कह उठी थी संतोष जी, बीमार थी जब वो आखिरी टाइम में, तो वो बोली थी, उनके मुंह से शब्द निकला था, radha baba आए हैं, आरती करो, आरती करो, radha baba आए हैं। महाराज radha baba आए थे उस समय, ये बिल्कुल आखिरी क्षण में भगवान कृष्ण भी आए, किंतु भक्तों हर बार लोगों को न radha baba दिखलाई पड़ सकते थे, न हर लोगों को कृष्ण दिखलाई पड़ते थे। केशी घाट पर एक माता रहती है, प्रकाश उनका नाम है। महाराज वो मुझे कल ही बता रही थी केशी घाट पर कि संतोष बहन की आखिरी टाइम में उनके सिर को अपनी गोद में लेकर वो बैठी थी, सेवा कर रही थी। मैं तो प्रकाश माता को भी बहुत भाग्यशालिनी समझता हूँ। अभी तो कल ही मिली थी मुझको, पहले भी मिल चुकी है। उनका तो रुक्मिणी बाई, संतोष जी और महाराज सरला जी, सुशीला जी, इन महान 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 इन संत माताओं से बहुत आत्मीयता थी। radha baba से भी केशी घाट के पास रहती हैं वो। तो कल वो कह रही थी कि संतोष जी के आखिरी टाइम में उनके सिर को अपनी गोद में लेके बैठी थी, वो सेवा कर रही थी। और संतोष जी उनको जाने नहीं देती, कहती नहीं तू जाएगी नहीं, यहीं रह। ऐसी अभी सखियां उनकी आज भी हैं विराजमान। तो मैं आपको ये बतला रहा था कि अस्पताल में थी उस समय माता, क्योंकि भक्त लोग माने नहीं।
शरीर ज़्यादा अस्वस्थ हो गया तो भक्त लोग माने नहीं थे, उनको अस्पताल ले गए थे। और वो आखिरी टाइम में महाराज बोले, radha baba आए हैं, radha baba आए हैं, आरती करो आरती करो। उसके बाद भगवान कृष्ण आ गए। ये तो आखिरी टाइम की बात मैं सुना रहा था। अभी तो उनके जीवन की बहुत सी बातें मैं आपको सुनाऊंगा। श्री वृंदावन धाम में कैसे कैसे भक्त लोग, संत लोग मिलते थे, उन सुंदर महान पवित्र इनकी चरित्र की बातों को आगे आप फिर सुनेंगे। माता को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।